तो यह form है तो इसमें हम इस बटन को बीच में नहीं ला पाए थे तो उसको मैं चाहता हूं सेंटर में आ जाएगा तो कैसा रहेगा सही रहेगा ना तो मैं कैच करूंगा यहां पर एक अप्रोच है इसका जो साइज अब इतना है और इसका यहां पर बन चुका था अब मैं यहां पर का करूंगा जो यह यह जो लाष्ट वाला है इस गरेड की साइज में करूंगा टूप लगा जो इन लावाह है मैं मैं i po3 धोंगा टू तो आप कैहां जाएगा कि यह का चैंटर यो लाइन इह आगा मैं यह सब Corey तो मैंने कहा कि जो ऊपर जो दो ग्रिड है उनके बरावर का यह वाला जो ग्रेड है वह होना चाहिए तो मैंने के वाले लॉगिन के साथ तो मैंने इसको ऐसा किया नौ मैं मैं इसको यहां से रिमुब कर देता हूं मैं सको कमेंड कर देता हूं रण करते हैं तो आप देखोगे कि यह तो इसको भी सार्ए सकते हैं कि है किस साइड आप रखना चाहता है को बहुत ईसके को य तरह से आप इसको कस्टोमाइज कर सकते हैं, अगर वो सेंटर में नहीं होता तो आप डॉ voters करते हैं, तो वो सेंटर में आ जाता है निगा लो पर अगदरेसे बाद करता हैं, तो अब हम बात करते हैं, बेर्णर में एक बर्डर होता है, और बादर में यहाँ पर लिखा होता, इस तरह से मैं बनाना चाहता हूं, मैं चाहता हूं यहां पर एक बॉर्डर होता कुछ इस तरह से, और इस बॉर्डर में यहां पर लिखा हूता, मस्त की यह form है, मैं लिखता है, लॉग इन फॉर्म तो यह देखने में थोड़ा सा अच्छा लगता है, तो इसको कैसी create करेंग करते हैं तो हमने अगर कहा create create well border, create compound border, create compound border, create dash border, create empty border, यह हमको border create करके border object and कर सकते हैं, तो अगर आप border में जाओगे, मैं चलता हूँ border class में, border की जो sub classes है, बहुत सारी border's यहाँ पर, आप इनके constructor call करके भी border create कर सकते हैं, लेकिन आसान तरीका यह होगा कि आप border factory का use करें, तो यूज करते हैं border factory का, तो अगर मैं इस panel में, इस panel में add करना चाहते हूँ border, तो मैं क्या करूँगा, तो मैं चलता हूँ initialization जहाँ पर मैं कर रहा था, तो वहाँ पर मैं इस को करूँगा, तो यह best तरीका होगा, तो form panel को भी हम initialize कर देते हैं, इसमें, इनिट में और इसके बाद हम करेंगे, form में border add करेंगे, तो मैं एक border create करूँ नहीं, तो मैंने कहा border, d is equals to, मैंने यहाँ पर कहा border factory, border factory dot, border factory dot create, create, create border, तो इस पर हम अभी नहीं जाते हैं, इसको छोड़ देते हैं, हमने कहा, create, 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 यह, यह, वैवल border, तो इसको type pass करना है, तो type कैसे pass करेंगे, तो हमने कहा, यहाँ पर एक class है, wevel border, sorry, तो काम करते है, border dot, border dot in type pass करना है, तो type में क्या करना है, ओके, तो बार documentation को follow करेंगे, और देखेंगे, कि इसको क्या चाहिए, ठीक है, तो border factory में जाएंगे, यहाँ पर type देखना है, तो border, okay, lowered and raised, तो इस तरह से यह, जो type है, इसको define करना है, okay, तो check करेंगे, हमने कहा, B, E, V, okay, तो यह आगया, byvel border dot, यहाँ पर type है, तो raised or lower, तो मैंने कहा raised, यह हमने border create किया, now border set करेंगे, हम form panel में, तो हमने कहा, form panel dot dot set border, set border, border, border object हमने दिया, now इस application को run करते हैं, तो आप देखोगे, यहाँ पर आप को border देख रहा होगा, लकासा border देख रहा होगा, ठीक है, यह आप देखोगे, boundary यहाँ पर देख रही होगी, ठीक है, तो अगर मैं इसको set नहीं करता हूँ, मैं इसको comment किया, और इसे run किया, ठीक है, तो आप देखोगे, और now मैं इसको uncomment कर देता हूँ, और मैं इसे again run करता हूँ, ठीक है, तो अब आप देखोगे, कि इसमें और जो पहले वाला form था, उन दोनों में क्या difference है, यह देख सकते हैं, तो इसमें हलकास आपको border देख रहा होगा, ठीक है, तो दोनों को मैं close कर देता हूँ, और जो हमारा border का जो दूसरा type था, तो आपको यहां मिल जाएंगे, आप इसको try कर सकते हैं, ठीक है, तो मैंने यहां पर कहा border be is equals to, मैंने कहा border factory, border factory dot create, create, create eased border, ठीक है, यह border create किया, border को set किया, ना run करते हैं, तो आप देखोगे, यहां पर भी एक border create हुआ, ठीक है, तो यह border हो गया, दूसरे border के बारे में बात कर हैं, तो यहां पर एक और border create करें, border be is equals to, हमने कहा border factory, border factory dot create, create line border, line border को color चाहिए, और ठीकने चाहिए, तो line को हमने color पास किया, हमने कहा color dot, color dot green, और width चाहिए, इसको तो मैंने कहा 50 का मैंने width पास कि, बहुत ज्यादा हो गया होगा 50, पर कोई नहीं देखते हैं, तो हमने से run किया, तो आप देखोगे, कि यहां पर यह 50 का एक border आ गया, ठीक है, इसको और थोड़ा से थिक कर देते हैं, हमने कहा 5 करेंगे, और run करेंगे, तो आप देखोगे, कि यहां पर 5, जो width था उसका, यह तरह से border, ठीक है, तो यह border होगा है, जो कि उतने जादा खास नहीं है, तो एक border, जो कि बहुत साधणार है, बहुत अच्छा है, उसके बारे में बात करते हैं, तो एक border create करेंगे, हमने कहा, उसके बारे में बात करेंगे, अब इसको शोड़ देते हैं, हम यहां पर सबसे पहले बताते हैं, कि B is equal to, हमने कहा, border factory, border factory dot create empty border, अब मैं empty border create करता हूँ, मनलब कि कुछ line अगरा नहीं होगा, वास एक gap create होगा, तो यहां पर मुझे pass करना है values के इतना gap चाहिए, तो मैंने का 10,10,10,10,10, यह मुझे gap चाहिए, चारों तरप से और ऐसा एक border बनेगा, ठीक है, और border मैंने set किया, run करेंगे तो आप देखोगे, कि हलका हलका gap मिलेगा, ठीक है, तो मैं अगर इसको increase कर देता हूँ, मैंने इसको का 50, और मैंने run किया, तो आप देखोगे, कि यहां पर यह नीचे से 50 हो गया, तो यह border है, तो border बन गया, तो अब बात करते हैं, create compound border, compound border क्या करेगा, तो मैं इसे border object, border d1, border मैं इसे कर देता हूँ, outer, border outer, ठीक है, border outer मैंने create किया, compound border, compound border मतलब एक से 2 border, 2 border को आप मिला करके एक border बनाओ, इसको हम कहते है, compound border, तो दो border मतलब एक inner और एक outer, तो मैंने एक outer border बनाए, आप मुझे inner border बनाना, inner border मैं चाहता हूँ, line बाला border बने, तो मैं आपर इसका border factory, border factory dot create, dot create, create, create line, create line border, मुझे इसका color pass करना है, तो मुझे इसका color देना है, मैंने कहा, dark gray color ठीक है, तो दो border बना दी inner router, now, यहाँ पर एक overloaded version है, create compound का, एक border outer और एक inside, तो outer मैंने पास किया, inside pass किया, तो आप इसे में run करूँगा, तो आप देखोगे, यह एक अलग effect आएगा, तो यह border create हुआ है, find, इस 50 को मैं आसे remove कर देता हूँ, मैंने आपर का 10, 10, now run करते हैं, तो यह देख सकते हैं, बाहर एक आपको empty border देख रहा है, उसके बाद एक outer में आपको एक inner में आपको एक और border देख रहा है, जो भी line border, यह दो border में लाग एक border को create, ना यहाँ पर अगर border में title होगा, तो बह title border को एक और border चाहिए, और एक title चाहिए, टीक है, तो outer border चाहिए, तो outer border में line border रग देता हूँ, टीक है, तो मैंने यहाँ पर एक और border border, border line is equals to, मैंने यहाँ पर कहा borduw six, border, border, पुझेवेज़ आई, आई लाइन बॉर्डर, लाइन, फेक्टरी डॉट डॉट डॉट, टॉट टॉर्ड है, तो हमने याँपर कहा, सीरी, कलर टॉरोट, डॉरोट डॉर्ड लाइन, तो डॉर्ड दि यहां डॉय, तो डॉर्ड खेंड, गैसाने तौनर लाइन, सही लिए, और इसमें आपको title set करना है, क्या title set करना है, तो हमने यहाँ पर कहा login form, login form और यह एक title border create किया, ना भी title border को हमेज inner border यूज करना चाहए, हमने आपको compound border, outer, inner, now run करते हैं, तो यह border थोड़ा सा बहुत ही अच्छा दिखता है, तो यह आया, एक login form create हुआ, आप मैंने देख सकते हो, login form बन चुका है, और यहाँ पर, जो title login form है, उसके अंदर मैंने form create किया, तो यह अब देखने में थोड़ा सा अच्छा लग रहा है, ठीक है, तो यह login form मैंने create किया हुआ है, ऐसे आप बहुत सारे form एक ही window में create करते हैं, आजू बाजू एक दो form create करते हैं, login, sign up, तो आप उसमें एक border create करके बाता सकते हैं, यह login form है, और यह sign up form है, ठीक है, तो इस तरह से आप इसका use कर सकते हैं, ठीक है, तो यह inner border, dot, इसमें और भी methods है, border insights, इसका आप यूज कर सकते हुआ, ठीक है, border of pack, तो इन सब का आप college होना, यह इतना ही border आप ज़्यादे यूज कर सकते हैं, तो यह border, जो title border है, यह बढ़ा अच्छा border है, तो हमने form create किया, यह panel की use के, लेकिन आप यहाँ पर देख रहा होंगे, हमने एक ही class में सारा का सारा code है, यहाँ पर लिखा है, तो थोड़ा सा ही confusing है, एक ही class में सारा form और दूसरे form का code भी हम यहाँ पर लिखते जाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं करेंगे, यह बहुत catch जाएगा, जिक जाएगा, उससे हमें बहुत दिक्कत होगी बाद में, code को समझ देंगे, तो इसके लिए हम code को separate रखते हैं, तो कैसे हम separate करेंगे, उसके बारे में next video में तो जो की बहुत जरूरी है, ठीक है, तो